तो हमारे समाज में बहुत सारे लोग हैं और खासकर बड़े लक्ष्यों को आप लोग चुन लेते हैं, लेकिन इन बड़े लक्ष्यों में जब आप निकलते हैं तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आप लोग को फेस करनी पड़ती हैं। ये बात बिल्कुल जायज है, लेकिन मुझे एक चीज बताइए, जब आपने बीपीएससी का टारगेट चुना था, आपने आईएएस का टारगेट चुना था, आपने स्टेट पीसीएस एग्जाम का टारगेट चुना था, तो तब कब आपने ये निर्धारित नहीं किया था कि इतना बड़ा लक्ष्य चुन रहे हो तो समाज के लोग आपको कुछ भी नहीं बोलेंगे? हाँ, ये क्यों नहीं आपने निर्धारित किया? मैं आज की बात करता हूं। आज बिहार के पश्चिमी चंपारण से एक छात्र आए थे मेरे पास, और वो छात्र ऑफलाइन संस्थान में जुड़ने के लिए आए थे। अभी आपको जैसा कि पता है ऑफलाइन अब प्रारंभ हो रहे हैं, अभी स्टार्ट हो रहे हैं, टाइम चल रहा है। लेकिन कभी भी कोई भी छात्र मेरे पास जब आता है तो आने के पीछे का मैं कारण हमेशा जानने का प्रयास करता हूं कि क्या कारण है आपका। और देखो, मैं इस चीज को बहुत बारीकी से समझता हूं कि आप लोग कहां पे जाके फंस जाते हैं, कहां पे जाके स्टक हो जाते हैं। ये चीज मैं बहुत बारीकी से समझता हूं। इस चीज को मैंने बहुत बारीकी से इसलिए देखा है क्योंकि मैं बहुत बड़ी संख्या में छात्रों को गाइड कर चुका हूं, है ना। एक दो छात्रों को नहीं, लाखों की संख्या में छात्रों को मैंने गाइड किया है और हर तरीके के छात्रों को देखा है। ऐसे छात्रों को भी देखा है जिनकी बहुत विषम परिस्थितियां रही हैं और ऐसे छात्रों को भी देखा है जो कि बहुत ही शानदार जर्नी के साथ निकले हैं और सिलेक्शन भी मिला है उनका। कुछ विषम परिस्थितियों के साथ भी चयनित हुए हैं और कुछ ऐसे थे जिनकी परिस्थितियां बहुत अच्छी थी, बहुत अच्छे परिवार से थे, घर से बहुत सपोर्ट था और उनका सिलेक्शन अभी तक नहीं हुआ है। तो सिलेक्शन के लिए जरूरी क्या है? क्या आपकी परिस्थितियां ये जरूरी हैं आपके सिलेक्शन के लिए? बिल्कुल नहीं जरूरी है। आपके सिलेक्शन के लिए आपका इन्वायरमेंट जरूरी है जो कि आपके मस्तिष्क में चलता है, आपका नजरिया जरूरी है, आपका दृष्टिकोण जरूरी है। परिस्थितियां नहीं जरूरी है। परिस्थितियां सबकी अच्छी बुरी होती रहती हैं और परिस्थितियां बहुत टेम्परेरी चीज है। अभी आपकी परिस्थिति अच्छी है तो क्या गारंटी कि कल बुरी नहीं हो जाएगी। कोई भी अनहैपनिंग हो सकती है। इस कोविड के दौरान अचानक से हुआ, घर में कोई खत्म हो गया, बहुत सारे लोगों के साथ आपदाएं आई हैं। आप बिहार में रह रहे हो, बाढ़ आ गई, अब क्या करोगे? तो परिस्थितियां सम और विषम होने में सेकेंडों लगते हैं, सेकेंडों का खेल है। अभी कहीं जा रहे हैं, एक्सीडेंट हो गया, क्या करोगे आप, है ना। अचानक से कोई गूढ़ बीमारी का पता चल गया, घर में कोई बीमार हो गया, कोई भी डिजास्टर आ सकता है, कोई भी डिजास्टर आ सकता है। कोविड का क्या पता था बताइए, कोविड का क्या पता था, अच्छे अच्छे बिजनेस चौपट हो गए। कहने का मतलब यह है कि परिस्थितियां बहुत टेम्परेरी चीज है, परिस्थितियों को परमानेंट चीज नहीं समझ के रह सकते आप लोग। जब ये टेम्परेरी चीज है परिस्थितियां, तो फिर परिस्थितियों से घबराएं क्यों, इससे डरें क्यों, और क्यों सोचें कि सामने वाले हमेशा आपको अप्रिशिएट करेंगे? क्यों सोचे बताइए? सामने वालों ने ठेका ले रखा है आपकी बुराई करने का।
ऐसा समझ के रखना चाहिए। और जब आप ये एक्सेप्ट कर लेंगे कि सामने वाला आपकी बड़ाई करने ही वाला नहीं है, तो फिर आपको क्यों चाहिए किसी से बड़ाई, क्यों चाहिए चार लोग आपको अच्छा ही बोले? कोई कुछ भी बोल रहा है उसकी मर्जी, कोई टैक्स थोड़ा ना लग रहा है इंडिया में। किसी को कुछ बोल देने पे टैक्स लगता होता तो आदमी एक बार बोलने में सोचता कि यार इसका टैक्स देना पड़ेगा, मैं सही सही ही बोलूंगा। यार टैक्स तो लगता नहीं, आपका मुंह है, कुछ भी बोलिए, आप भी दूसरों के लिए बहुत सारी बातें बोलते हैं। तो एक चीज दिमाग में बैठाइए, आपके पास जो इस समय रिसोर्स के तौर पे कोई चीज है वो है टाइम। बस आपका रिसोर्स समय है और कुछ भी नहीं, आपका रिसोर्स मनी नहीं है। मैं, आप मेरे पास आइए, मुझसे आप हजार रुपए मांगेंगे और एक घंटा मांगेंगे तो मैं आपको हजार रुपए दे दूंगा, ये ज्यादा कोशिश करूंगा। अपना एक घंटा आपका बहुत प्रीशियस है, एक घंटा बहुत बहुमूल्य है। क्यों? क्योंकि आप हजार के दो हजार तो मुझे वापस कर दोगे, लेकिन मेरा एक घंटा वापस नहीं कर सकते हो, ध्यान रखिएगा। इसलिए अपने समय की वैल्यू सोचिए, अपने समय को सब, सब कुछ रखिए। आप लोगों के पास आया था मैं पटना में, पटना मीटअप मेरा हुआ था एक अप्रैल को, एक अप्रैल सन दो हज़ार इक्कीस को पटना मीटअप था। वहां पे जो पूरा का पूरा सेशन है उसका वीडियो पड़ा हुआ azad ias academy में। उस पूरे सेशन का एक ही मूल मंत्र मैं आपको बता के गया था कि अपने टाइम की वैल्यू करना सीखे, अपने समय की वैल्यू करिए। यदि आज समय की वैल्यू नहीं करोगे तो कल समय आपको बर्बाद कर देगा, आपको नेस्तना नाबूद कर देगा। इसलिए समय सब कुछ है आपके लिए, समय सर्वोपरि है आपके लिए। और समय की यदि वैल्यू नहीं किया आपने तो समझ लीजिए फिर कुछ नहीं मिलेगा, कुछ भी हासिल नहीं होगा, ऐसे ही हाथ घिसते रह जाओगे, कुछ भी नहीं मिलेगा। इसलिए समय की वैल्यू करिए, समय को सर्वोपरि रखिए और समय से ही आपको सब कुछ मिलेगा। तभी आपको देखो, बड़े लक्ष्य में बड़ा समय लगता है, बड़ा इन्वेस्टमेंट लगता है। जब बड़ी चीज चाहिए होती है ना, तो हर बड़ी चीज पे बड़ा टाइम, बड़ा इन्वेस्टमेंट, बड़ा सब कुछ। बाहर वालों का सपोर्ट हो चाहे ना हो, अपने मस्तिष्क में वो इन्वायरमेंट ही है जो आपको सपोर्ट करेगा। बहुत सारे लोग पास बहुत कुछ है, ऐसे तो फिर अंबानियों के बच्चे ही आईएएस बनते, बीपीएससी क्वालिफाई करते। यदि यही होता कि जब तक अच्छा इन्वायरमेंट नहीं होता, एक गरीब का लड़का, एक रिक्शे वाले का लड़का, एक सफाई कर्मी, वो कभी क्यों आईएएस बनता, क्यों वो बीपीएससी क्वालिफाई करता, क्यों वो यूपीपीएससी क्वालिफाई करता? क्योंकि इसके लिए केवल और केवल मस्तिष्क का एनवायरनमेंट चाहिए। आप अपना वातावरण सही करिए, अपना नजरिया सही करिए, चीजों को देखने का नजरिया, अपना संतुलित नजरिया। मान लीजिए हो सकता है आपके घर में आपको लगता है कि आप लोग घर पे रह रहे हो तो बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है। आपको लगता है घर वाले बात बात में हमें ये कह देते हैं, ये कर दो, वो कर दो, वो कर दो, वो कर दो। तो मुझे एक चीज बताओ, कल के दिन आप अपने बच्चे पैदा करोगे, आपकी शादी होगी और शादी होने के बाद जो बच्चे पैदा करोगे किस लिए करोगे? लिटा के खिलाने के लिए करोगे? ये बताओ। या आप भी ये आशा करोगे कि ये कम से कम दो कदम चले आपके लिए? अरे बाहर, यदि आप बाहर रह रहे होते तो क्या बना बनाया खाना मिलता आप लोगों को? बताइए, बना बनाया खाना कोई देता आपको? हाँ, घर पे रह रहे हो तो कम से कम बना बनाया खाना तो मिलता है।
सफाई तो होती है आपकी, वो नौकर चाकर थोड़ा ना लगे हुए हैं आपके घर में, आपके माता पिता हैं। तो यदि आपको कोई घंटे दो घंटे का काम बता भी देते हैं तो कौन सा आपके ऊपर पहाड़ टूट जाता है, ये बताइए। और जिस दिन से आप पढ़ने लग जाओगे सिंसियरली, उस दिन से कोई माता पिता नहीं है जो आपको काम बताएंगे, कोई माता पिता नहीं है जो अपने बच्चों को जबरदस्ती काम करवाएं, कोई माता पिता नहीं है। तो कहीं ना कहीं पे कुछ चीजों को समझिए आप लोग, और कहीं ना कहीं पे घर को ब्लेम करना बंद करिए कि घर में एनवायरनमेंट अच्छा नहीं है, घर में ये चीजें अच्छी नहीं है, घर में वो चीजें अच्छी नहीं है। पढ़ाई करिए, पढ़ाई का एनवायरनमेंट हर टाइम सिर्फ एक चीज आपके दिमाग में चलनी चाहिए, पढ़ाई, आपका सिलेबस जिसे आपको कंप्लीट करना है, और उसके लिए सतत प्रयास चलते रहना चाहिए। यही आपको आपके सफलता तक ले जाएगा, यही आपके आपको लक्ष्य तक ले जाएगा, यही आपको आपके जीवन में सफल बनाएगा। इससे बड़ा मूल मंत्र ना मैं आपको कोई दे सकता हूं, ना मेरे पास कोई है। सिर्फ एक चीज, एक धुन, धुन रमाते हैं ना जैसे, केवल पढ़ना है और कुछ नहीं करना। दिमाग में एक ही धुन चल रही है पढ़ाई की, बस एक ही फोकस है, एक ही चीज में दिमाग आपका टिका हुआ है, पढ़ाई। जब आप कोई एक लक्ष्य को चुनते हैं और उस लक्ष्य ये नहीं कि बीपीएससी में सिलेक्शन हो जाए, लक्ष्य नहीं कि आईएएस में सिलेक्शन हो जाए, लक्ष्य सिर्फ ये कि मैं पढ़ूं। जब आप पढ़ोगे, एलिजिबिलिटी आ जाएगी आपके अंदर, तो कोई भी एग्जाम, भाई जिसने एग्जाम क्वालिफाई किया है, जो टॉपर है, उसने पढ़ाई तो की है, दूसरा कोई माध्यम तो उसने चुना नहीं है कि कोई दूसरा शॉर्टकट चुना हो। तो सिर्फ पढ़ना है, पढ़ने का एनवायरनमेंट बनाना है इस ब्रेन पे। अब आप लग जाते हो फालतू के कामों में, जब आप फालतू की चीजों में लग जाते हो तो वही आपको मिलता है। क्या करोगे, कोई क्या कर सकता है आपके साथ, कोई आपका भला नहीं कर सकता है। इसलिए आपको ये ध्यान में रखना पड़ेगा सभी बच्चों को। तो जितने भी छात्र हैं जो कि पढ़ाई कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, तो अनावश्यक तनावों से बचिए, अनावश्यक चीजों से बचिए, ऐसे किसी भी कार्य से बचिए जो आपको सफलता तक नहीं ले जा पाएगा, जो आपको परेशान कर देगा, जो मानसिक तौर पे आपको परेशान कर देगा, ऐसे किसी भी कार्य से बचिए। ठीक है, तो यही मेरा आप लोगों के लिए सलाह है, यही मेरा आपके लिए गुरु मंत्र है, यही मेरा आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण आपके लिए एक वक्तव्य है जिसको आपको समझना चाहिए और अमल करना चाहिए। ठीक है, अपने लक्ष्य की तरफ निरंतर बढ़ते रहिए, निरंतर बढ़ते रहिए, अनावश्यक चीजों को छोड़ करके। बाकी आपके जीवन में जो होना होगा, आपका विवाह होना होगा, हो जाएगा, क्या करोगे, हो जाएगा विवाह, जिससे होना होगा हो ही जाएगा। घर वाले लगे हाँ कि जबरदस्ती आप लोग खुद करोगे। अरे जब विवाह का नंबर आएगा तो विवाह हो जाएगा, क्यों विवाह के चक्कर में पड़े हो, वो तो होना ही है, किसी ना किसी दिन होना ही है। या तो साधु संत बन जाओ, घोषित कर दो हाँ कि मैं अविवाहित रहूंगा, मैं आजीवन, तो टेंशन खत्म हो जाएगी जीवन भर की। तो ये चीजें थोड़ा सा समझो और सीरियस हो। आप जिंदगी में सीरियस होना पड़ता है कई बार, नहीं तो जिंदगी के थपेड़े आपको सीरियस कर देंगे, गंभीर बना, बना देंगे। बचपना छोड़िए, मैं डिमोटिवेटेड पड़ा हूं, कब तक रोना रोते रहोगे डिमोटिवेट होने होने का? हाँ, आप अकेले डिमोटिवेट, फिर जो आयोग में 500 की मान लो 500 वैकेंसी आती है तो 500 वैकेंसी में वो 500 जिनका सिलेक्शन होगा डिमोटिवेटेड पड़े हुए हैं। डिमोटिवेशन उनको भी होता है, लेकिन वो उठ खड़े होते हैं, फिर से पढ़ते हैं। तो ये बात को समझो, ये नहीं कि आप बस रोना रो रहे हो, मैं मोटिवेशन नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, पढ़ाई में मन नहीं। अरे भाई पढ़ाई में मन नहीं लगा रहा, छोड़ दो पढ़ाई।
किसी ने जबरदस्ती आपको बताया है कि नहीं नहीं पढ़ना ही चाहिए? किसी डॉक्टर ने बताया छोड़ो पढ़ाई, नहीं मन लग रहा है तो क्यों ये काम कर रहे हो, पिताजी का हाथ बटवाओ, खेती किसानी होगी घर में वो करो, बहुत सारे काम होते हैं, काम की कमी नहीं है, काम ही काम है, है ना। कोई ना कोई बिजनेस खोल दो, गुमटी खोल लो, कोई दुकान खोल लो किराने की, कुछ नहीं तो प्रधानमंत्री जी कहते पकौड़ा ही तल लो, कुछ भी तो करो। यदि पढ़ाई में मन नहीं लग रहा, यहां टाइम आप पास मत करो कि आप तैयारी के नाम पे अफवाह फैला रहे हो। यदि तैयारी कर रहे हो तो फालतू का डेली का नहीं होना चाहिए। आज मैं डिमोटिवेट हो गया, आज मैं डिमोट, आप डिमोटिवेट ही होके पड़े रहो, पहले तो ये इलाज करा लो अपना, जब मोटिवेट हो जाएगा तब तैयारी करना शुरू करिएगा। डेली डिमोटिवेशन ही आपका खत्म नहीं हो रहा, आप इसी चक्कर में परेशान हैं। यही।